अच्छे बताओ योग करके दर्दे कितनों ने कम कर ली कंदों का दर्द मैं कहता हूँ दो सिंगी यहां लगाओ दर्द गुटने का दर्द 99% तो पहले ही दिन से दर्दे कितनों ने कम कर ली जरा हाँथ उठाई ओ यहांने के बाद दर्दे eld पेंस हाठी लाना जरा अलग अलग पूरे पंडाल में दोनों हाथ ही लाओ, कुछ ने तो कम कर ली और कुछ ने तो खतम ही कर ली, एक बार सब का अभिना दना, दर्दू का तो तीन तरह की बड़ी बिमारी हैं, एक वात, उसका तो इतना सटीक उपाई मिल गया हमें, एको प्रेशर, एको पेंचर, काईरो प्रैक्टिक, फिर फीजियो थेरा पे हम योग के वाले धंग से कराते हैं, फिर बस्ती, फिर रक्तमोक्षन सिंगी, जहां से भी दर्द होता, वहीं से ही पेन को निकाल देते हैं, फिर दुबारा बनने नहीं देते हैं, फिर E.S.R. ट्वेल कैलिसेम, एरेन, ओमेगा, इनके सबकी कमी होती हैं, उसकी भी पूरती करते हैं, दर्दू का तो ऐसा भगवान ने हमको वरदान दे दिया, कि दर्द नहीं रह सकते हैं, 99% लोगों के दर्द यहां साथ दिन में, और जो बाकी 1% थोड़े बहुत बच भी जाते हैं तो उनके दर्द, महने दो महने में, यदि मेरी पूरी दुनिया बात मान ले तो सारी दुनिया के दर्द में, एक दो महने में, सारी दुनिया के दर्द खतम कर सकता हैं, माने दो, लोग इधर उधर धक्या खाते हैं, फिरते रहते हैं, पेन किला, स्री राइट, बाइलोज कि दर्द कितना ही मर्ज कितना ही घहरा हो करो चलो सीधे बैठो कि देन बार यह थैरापियां चलते रहे उपवास करो लंबा उपवास करो जिनको दर्दें खतम करनी है ना फाइब्रमाइल जिया साथ दिन के उपवास से और सारी थैरापियों से जो एक एक दो दो घंटा तक तो बिस्तर सी हिलने ही पाते थी उसको फाइब्रमाइल जिया कहते हैं उपवास